अगर हम लोग लेटेस्ट आर्टिकल की बात करें तो एक जल्दी एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है जिसमें ये बताया गया है, ये दावा करा गया है कि हम लोग एक ऐसा एक नॉन मूविंग पार्ट वाला एक, एक, आ, एक सिस्टम बनाने जा रहे हैं, एक आ, कह सकते हैं thermophotovoltaic मेटल, एक मटेरियल डेवलप कर रहे हैं जिसके अंदर क्या होगा कि 40% से ज़्यादा जो हमें एफिशिएंसी दे देगा बिना किसी मूविंग पार्ट के। ये बहुत बड़ा अपने आप में एक research है और इस लेक्चर के अंदर ही काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। ये पूरी जो सीरीज़ है ये मेरी फेवरेट सीरीज़ है, इसके अंदर मैं लेटेस्ट research टॉपिक डिस्कस करूंगा क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। आप जो भी पढ़ रहे हो और जो दुनिया में हो रहा है उनके बीच में एक लिंक आपके अंदर होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि जो पढ़ रहे हो वो कैसे अप्लाई होता है रियल वर्ल्ड में। तो यहाँ पे मैं अपनी जो भी मेरे पास जितना भी मेरे पास नॉलेज है उन सब का इस्तेमाल करूंगा और आपको एक बहुत ही सिंप्लीफाई तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से इस research का क्या मतलब है और क्यों ये इतनी इंपॉर्टेंट research है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ध्यान रखने वाली बात यह है, यहाँ पे हम लोगों ने जो रिसर्चर्स ने दावा किया है कि उन्होंने एक ऐसा मटेरियल खोजा है या कह सकते हो उन्होंने एक ऐसा सिस्टम तैयार किया है, ऐसा thermophotovoltaic, ये जो thermophotovoltaic है इसको इम्प्रूव किया है कि इसने 40% तक की एफिशिएंसी प्रोवाइड कर दी है। नाउ इसको जरा समझते हैं। तो अगर सबसे पहले बात करते हैं पावर जनरेशन की, तो अगर तुम फोटोवोल्टाइक से पावर जनरेशन की कोशिश करते हो, ठीक है, तो यहाँ पे दो तरीके हैं। एक होता है डायरेक्टली। डायरेक्टली का मतलब होता है कि आप क्या करोगे, आपके पास सोलर पैनल्स हैं पीवी और वहाँ पे सनलाइट पड़ रही है और वो डायरेक्टली जो सन के अंदर रेडिएशन होता है, जो फोटॉन्स होते हैं, फोटॉन्स, ठीक है, तो एक स्पेसिफिक रेंज के जो फोटॉन्स होंगे उन पे हमारा सोलर पैनल जो होता है वो एक्टिवेट होता है और वो क्या करता है, इस फोटोवोल्टाइक फोटो एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि फोटॉन्स की जो एनर्जी है उसे वोल्टाइक एनर्जी में यानी कि वोल्टेज के रूप में डेवलप कर देता है, ठीक है। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है, हम सब लोग जानते हैं, हमने काफी कुछ इसके बारे में पढ़ रखा है। दूसरा एक तरीका और होता है जो कि होता है इनडायरेक्ट मेथड। अगर आप फोटोवोल्टाइक का इस्तेमाल करते हो और वहां पे नाम आता है thermophotovoltaic सेल्स का, ठीक है। Thermophotovoltaic सेल्स क्या होते हैं, तो thermophotovoltaic सेल्स क्या होते हैं कि सिंपली हम लोग क्या करते हैं, इसमें डायरेक्टली सोलर एनर्जी का इस्तेमाल, हम लोग सोलर फोटोवोल्टाइक एनर्जी का इस्तेमाल डायरेक्टली नहीं करते, बल्कि इनडायरेक्ट वे में इसको हम लोग पावर जनरेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। नाउ अगर हम इसकी वर्किंग को समझें कि कैसे thermophotovoltaic power generation करता है, तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। वेट, मैं यहाँ पे पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ। ओके, तो देखो यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। होता क्या है कि हम लोग यहाँ पे हीट देते हैं, हीट डेवलप करते हैं, यानी कहीं पे भी अगर हीट है तो वो हीट हम लोग क्या करते हैं, एक सिस्टम होता है, एक एमिटर कहते हैं इसको, क्या कहते हैं, ये हो गया तुम्हारा एमिटर, ठीक है, जहां से रेडिएशन एमिट होगा। तो हम क्या करते हैं, एमिटर के अंदर इस हीट एनर्जी को देते हैं। अब जब एमिटर, हम दुनिया में जानते हैं कभी भी कोई चीज़ अगर गर्म है, कोई भी चीज़ अगर हॉट है, यानी कि वहां पे गर्म है, तो वहां पे क्या होगा, एक आईआर इंफ्रारेड रेडिएशन निकलते हैं, ये हम लोग हर कोई जानता है ये बात। तो हम लोग क्या करते हैं, हम एक एमिटर तैयार करते हैं जिसका काम क्या होता है कि जब उसको हीट एनर्जी दी जाएगी तो वो खूब हाई इंटेंसिटी के आईआर इंफ्रारेड रेडिएशंस को एमिट करेगा। Now intensity, high intensity, intensity का क्या मतलब होता है, इंटेंसिटी का मतलब होता है नंबर ऑफ फोटॉन्स, यानी कि इसके अंदर जो फोटॉन्स निकलेंगे, जो क्वांटास निकलेंगे लाइट के, जो इंफ्रारेड रेडिएशन, क्योंकि काफी ज्यादा अमाउंट के आईआर इंफ्रारेड रेडिएशन को ये एग्जिट करेगा या एमिट करेगा, ठीक है।
ये जो इंफ्रारेड जो एमिशन होता है, ये क्या होता है, ये हम इसको इम्पार्ट करते हैं इस पीवी सेल पे। ये है पीवी फोटोवोल्टाइक सेल। ये जो पीवी होता है ये स्पेशली डिजाइन करा जाता है, आईआर रेडिएशन को सेंसिटिव होता है, आईआर रेडिएशन की तरफ सेंसिटिव होता है। यानी कि जनरली जो मैं पीवी देखता हूं, अगर हम नॉर्मल पीवीज की बात करें तो वो हमारे क्या होता है, वो विजिबल रेंज में काम करते हैं। इसके ऊपर मैंने एक पीछे लेक्चर आपको बनाया होगा, आपने ध्यान होगा अगर इस सीरीज को आप देख रहे हो, हमने देखा था कि सैटेलाइट जो होती है उसके अंदर सोलर पीवीज होते हैं वो ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं। क्यों? क्योंकि वो मल्टीपल रेंज, हम जानते हैं कि अगर हम सन से पावर आ रही है, सन से अगर मान लें लाइट आ रही है तो उसकी काफ़ी ज़्यादा रेंज होती है, यूवी भी होता है उसके अंदर, ठीक है, फिर विजिबल रेंज होती है, विजिबल पूरा एक स्पेक्ट्रम होता है, देन उसके बाद इंफ्रारेड होता है, तो ये सारा रेंज होती है। लेकिन हमारे जो हम लोग जो नीचे अर्थ पे जो सोलर पीवीज यूज करते हैं वो लगभग लगभग विजिबल के जरा से रेंज के लिए ही ऑपरेट करते हैं। तो अगर विजिबल रेंज उन पे पड़ेगी तभी वो ऑपरेट करेंगे, वरना नहीं करेंगे। लेकिन अगर हम बात करते हैं सैटेलाइट में यूज होने वाले पीवीज की, तो वहां पे ये अदर देन विजिबल के अलावा भी जो हम लोग रेंज है उनको भी पकड़ने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो पीवीज यूज करते हैं वो स्पेशली डिजाइन पीवीज होते हैं और उनका काम क्या होता है, इंफ्रारेड पे काम करना। यानी कि ये जो पीवीज होते हैं ये इंफ्रारेड रेडिएशन जो एमिटर एग्जिट कर रहा है, जो एमिट कर रहा है, इस रेडिएशन को वो एब्जॉर्ब करके इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है, समझ में आया। तो इसीलिए इसका नाम पड़ा thermophotovoltaic, यानी कि thermal एनर्जी जो हमने जिससे thermal एनर्जी जिससे एमिटर को गर्म करा, वहां से निकले फोटॉन्स आईआर रेडिएशन के, आईआर रेडिएशन के, और उसने कन्वर्ट बनाई इलेक्ट्रिकल एनर्जी, तो thermophotovoltaic, ठीक है। तो आई होप ये समझ में आई होगी वर्किंग। तो हम लोग कर क्या रहे हैं बेसिकली, हम लोग यहाँ पे thermal एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं without using any moving part, ठीक। अब ये जो thermal एनर्जी है यह ये कहाँ से आएगी, ये तुम सन से भी कर सकते हो कि भाई सूरज के अंदर गर्मी होती है उससे तुम इस एमिटर को गर्म कर लो, या फिर न्यूक्लियर रिएक्शन से, न्यूक्लियर पावर प्लांट में जाओगे तो न्यूक्लियर रिएक्शन से इसे गर्म कर सकते हो, कोल जला के भी गर्म कर सकते हो, किसी भी तरीके से आप जैसे आप स्टीम जनरेट करते हो स्टीम से इस थर्म इस एमिटर को गर्म कर सकते हो। खास बात ये है, ये जो नॉर्मली हम लोग अगर पावर जनरेशन की बात करें तो वहाँ turbine यूज होती है। turbine यानी कि आपको पता होगा इस तरीके के ब्लेड्स होते हैं turbine. अब turbine की खास बात ये होती है कि इसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे मूविंग पार्ट होते हैं, तो ये एक प्रॉब्लम है। जबकि यहाँ पे अगर तुम देखते हो thermophotovoltaic तो किसी भी तरीके का मूविंग पार्ट देखने को नहीं मिलता। तो ये कन्वेंशनल thermophotovoltaic पावर जनरेशन है। आई होप ये वर्किंग समझ में आ गई होगी कि किस तरीके से thermophotovoltaic काम करता है। क्लियर हो गया? यहाँ पे कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा वहां पे। ओके, नाउ अगर हम बात कर लेते हैं कन्वर्जन एफिशिएंसी की, तो कन्वर्जन एफिशिएंसी अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे turbine बेस्ड पावर जनरेशन की, यानी कि पूरी दुनिया में जो भी पावर बन रही है वो मेजर मेजॉरिटी जो होती है वो बना रही है हमारी turbine बेस्ड पावर जनरेशन, यानी turbine का इस्तेमाल करके हम लोग जो सिंक्रोनस जनरेटर अल्टरनेटर यूज करते हैं उनके अंदर आगे turbine लगी होती है शाफ्ट से, और वो turbine को हम घुमाते हैं, चाहे हम पानी से घुमाएं, वाटर से घुमाएं, या तो हाइड्रो पावर प्लांट बना देंगे, स्टीम से करेंगे तो स्टीम से हम लोग क्या कर सकते हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट बना सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं thermal पावर प्लांट। तो इन सब जगहों पे क्या होता है, हम बेसिकली turbine घुमा रहे हैं और पावर को जनरेट कर रहे हैं। पर जान के हैरानी होगी कि इसकी जो ऑपरेशन एफिशिएंसी है वो 30 से 35% ही है, यानी कि केवल 30 से 35% ही एनर्जी हम कन्वर्ट कर पा रहे हैं। यानी अगर मान लेते हैं मैंने 100% एनर्जी दी तो उसका केवल 30 से 35% पार्ट ही कन्वर्ट हो पाएगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। यानी कि जो भी तुम एनर्जी को इनपुट करोगे, एनर्जी दोगे इनपुट, उसका केवल 30 टू 35% ही एनर्जी आउटपुट दे पाएगा। कितनी कम एफिशिएंसी है और फिर भी पूरी दुनिया इसी पे रिलाई कर रही है, ठीक है। दूसरी बात, अगर हम यहीं पे बात करें कि फिर हम इस पे ही क्यों रिलाई कर रहे हैं, हम लोग सोलर पीवीज पे क्यों नहीं चले जाते, तो अगर सोलर पीवीज पे जाओगे तो देखो इसकी एफिशिएंसी 15 से 20 ही परसेंट है, जो काफी कम है। दावा किया गया था कि इसे 50% तक बढ़ा दिया जाएगा research में, पर अभी तक ऐसा नहीं हो पाया है, ठीक है। तो इनकी एफिशिएंसी 15 से 20% है। नाउ अगर अभी जो हमने नया नया सीखा है thermophotovoltaic पावर जनरेशन की बात करें तो इसकी एफिशिएंसी भी जो कन्वेंशनल होते हैं, यानी कि जो अब तक, यानी कि इस research से पहले तक के जो thermophotovoltaic थे, उनकी एफिशिएंसी भी 20 से 25% तक थी। अगेन research कंटिन्यूस चल रही है, लेकिन अभी भी हम लोग इनकी एफिशिएंसी को अब तक नहीं बढ़ा पाए थे। नाउ आगे चलते हैं। अगर हम बात करें फिर turbine बेस्ड पावर जनरेशन है, फिर दिक्कत क्या है, अगर पूरी दुनिया इसे यूज कर रही है तो क्यों हम लोग इससे आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आगे आखिर हमें क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं, एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज तो यही मैंने बताया कि केवल 30 से 35% ही एफिशिएंसी जो अपने आप में एक बहुत ही कम है, ठीक है। यानी कि तुम इतनी सारी एनर्जी दे रहे हो और केवल उसका 30 से 35% ही तुम्हें रिटर्न मिल रहा है इलेक्ट्रिकल एनर्जी के रूप में, जो कि काफी कम है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं कॉस्ट एंड परफॉर्मेंस, देखो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि देखो क्या होता है कि research हुई turbine के ऊपर, सालों से research चल रही है, क्योंकि जो thermal पावर प्लांट्स कह लो या turbine based electrical power generation है, ये काफी मतलब ईयर बहुत पुराना है, यानी कि 1900 में से तब से चल रहा है ये पावर जनरेशन, ठीक है। काफी पुराने समय से हम लोग turbine से पावर बना रहे हैं। तो लगातार इंजीनियर्स ने research करी, साइंटिस्ट ने research करी और अल्टीमेटली ये कंक्लूजन निकाला गया कि ये भाई मैक्सिमम है जो हम ऑब्टेन कर सकते हैं। यानी कि जो कॉस्ट के ऊपर research थी कि कितनी कॉस्ट कटिंग कर सकते हैं turbine में, कितना एफिशिएंट बना सकते हैं, और जो परफॉर्मेंस थी यानी कि क्या हम लोग इस एफिशिएंसी को इंप्रूव कर सकते हैं। तो ये सारी research करने के बाद ये निकाला गया कि भाई जो 30 से 35% है ये मैक्सिमम परफॉर्मेंस है, मैक्सिमम एफिशिएंसी है जो एक turbine बेस्ड पावर हमें, turbine बेस्ड पावर जनरेशन हमें दे सकती है। और कॉस्ट भी इसकी मैक्सिमम जितना भी हम कॉस्ट कटिंग कर लें, एक पॉइंट पे जाके ये research रुक चुकी है। इसीलिए मैंने यहाँ लिखा है ये फुल मैच्योरिटी पे जा चुकी है, यानी कि इसकी मैक्सिमम मैच्योरिटी अब आ चुकी है, यानी कि इससे ज्यादा हम फर्दर इसमें research नहीं की जा सकती, क्योंकि एक पॉइंट पे आके research इसकी सैचुरेट हो सकती है। अब क्योंकि research सैचुरेट हो गई है तो यहाँ पे एक पॉइंट और आ जाता है कि इसमें ग्रोथ का स्कोप नहीं है, यानी कि फ्यूचर में आप सोचो कि फ्यूचर में हम turbine को और एफिशिएंट बना सकें या कॉस्ट कम कर सकें, तो इसके चांसेस बहुत कम है, फ्यूचर में ऐसा होने के चांसेस बहुत कम है, ठीक है, क्योंकि बहुत large number of people all over world इस पर research कर चुके हैं और उनको कोई खास ऐसा पॉइंट नहीं मिला। तो एक और बड़ी कमी आ जाती है इसके अंदर, अगर कॉस्ट की बात कर लेते हैं, ऐसे सिस्टम को चलाने के लिए क्या होता है, हमारे पास एक तो लॉट्स ऑफ मूविंग पार्ट, यानी मूविंग पार्ट बहुत सारे होते हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है turbine जब रोटेट होगी तो उसके अंदर ब्लेड्स होंगे, बहुत सारे मूविंग पार्ट होंगे, और ये जो ब्लेड्स होते हैं ये आपके बने तो स्ट्रॉन्ग मेटल से होते हैं, पर फिर भी ये जब हाई टेम्परेचर पे ही ऑपरेट करते हैं तो इन पार्ट्स के गलने के चांसेस बहुत होते हैं, ये मेल्ट डाउन हो सकते हैं। तो इसको रोकने के लिए कि सिस्टम हमारा जो हमारा जो अल्टरनेटर है, जो टर्बाइंस है, उनके ब्लेड्स मेल्ट डाउन ना हो जाए, क्योंकि आप सोच के देखो इन पे स्टीम पड़ती है, ठीक है, तो इनके चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसीलिए पूरे सिस्टम को चलाने के लिए हमें एक कूलिंग भी सिस्टम की भी ज़रूरत पड़ती है, यानी कि स्ट्रॉन्ग कूलिंग सिस्टम भी चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि हमारा सिस्टम बहुत अच्छे से वर्क करे तो एक स्ट्रॉन्ग कूलिंग सिस्टम भी होना चाहिए, और मूविंग पार्ट्स बहुत ज़्यादा हैं तो उनके मेल्ट होने के चांसेस, यानी कि पॉइंट ऑफ फेलियर बहुत सारे हैं अगर हम turbine की बात करते हैं। तो ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं इनकी वजह से हम लोग turbine से पीछे छुटाना चाहते हैं, और हम चाहते हैं कि कोई ऐसा सिस्टम डिजाइन करें जिसमें रोटेटिंग पार्ट्स कम हो, जिसमें ये सब प्रॉब्लम्स ना हो, और एफिशिएंसी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, एफिशिएंसी हमारी 35 के पार कर सके। क्योंकि देखो अभी पुराना मैंने अभी फोटोवोल्टाइक और वो दिखाया था आपको, दोनों ही रिन्यूएबल एनर्जी चल सकते हैं, पर एफिशिएंसी कम होने के कारण हम उधर शिफ्ट नहीं होते, क्योंकि अल्टीमेटली हम चाहते हैं कि पावर हमारी ज़्यादा बने। अगर नहीं बनेगी तो हम लोग कैसे turbine को हटा सकते हैं वर्ल्ड में से, ठीक है। तो यहाँ पे जो लेटेस्ट research हुई है अब इसको डिस्कस कर लेता हूँ। आई होप आपको बैकग्राउंड समझ में आ गया होगा। मैंने आपको अभी तक ये बता दिया है कि बेसिक क्या होता है thermophotovoltaic का और जो turbine है उनके साथ क्या कमी है। ना अब रिसर्चर्स ने क्या करा, रिसर्चर्स ने यहाँ पे फोटो जो पुराने thermophotovoltaic थे उन्होंने क्या करा, उसको उसके एमिटर को ऑप्टिमाइज कराया, यानी कि मेन research जो है वो उन्होंने क्या करी है, उन्होंने इसके एमिटर को ऑप्टिमाइज कराया। अब ये कैसे कराए, तो इसके लिए सबसे पहले उन्होंने टेम्परेचर को बढ़ा दिया। उन्होंने टेम्परेचर जो था, जो पहले टेम्परेचर 1000 के आसपास था, उसे बढ़ा के 1900 डिग्री सेंटीग्रेड टू 2400 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि ढाई हज़ार तक टेम्परेचर हमने बढ़ाने की कोशिश करी है, ठीक है। इससे फायदा क्या हुआ है, इससे फायदा ये बताया है जो उनके रिसर्चर्स हैं उन्होंने ये, उनका जो लीडर है उन्होंने ये चीज़ क्लेम करी है, एक रूल ऑफ थंब बताया। उन्होंने कहा कि अगर हम thermophotovoltaic के साथ डील करते हैं तो अगर तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे तो वो टेम्परेचर बढ़ने से ज़्यादा पावर जनरेट होगी और कॉस्ट उतनी ही कम होती चली जाएगी। क्यों? क्योंकि जब हम रूल ऑफ थंब ये कहता है कि जब आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो पावर डेंसिटी बढ़ेगी, पावर डेंसिटी का मतलब करंट जो वोल्टेज होगा वो ज़्यादा प्रोड्यूस होगा, और वोल्टेज ज़्यादा प्रोड्यूस होगा तो हम करंट को कम कर सकते हैं सिस्टम के अंदर, तो कॉस्ट जो होगी वो काफ़ी ज़्यादा लिमिट हो जाएगी। क्लियर हो रहा है? दूसरी एक और बात बड़ी बताइए कि अगर पावर ज़्यादा बनेगी सेम सिस्टम में तो कॉस्ट एफिशिएंट हो जाएगा ना सिस्टम, क्योंकि भाई मान लेते हैं हमारा कोई सिस्टम है वो हमारी पावर बनाता है एक किलोवाट, मान लेते हैं एक सिस्टम है जो एक किलोवाट पावर बना रहा है, ठीक है, तो इसके अंदर मान लेते हैं सौ रुपये तुम खर्च कर रहे हो इस सिस्टम को खरीदने के लिए, तो यानी कि हमारी वन किलोवाट कितने रुपए की पड़ी, सौ रुपए की पड़ी जाके। वहीं पे अगर ये सेम सिस्टम टेम्परेचर बढ़ाने पे हम मान के चलते हैं ये दो किलोवाट दे देता है, तो अब क्या हो गया, अब हमारी एक किलोवाट कितनी रुपए की पड़ी, पचास रुपए की। तो सेम सिस्टम में अगर हम टेम्परेचर बढ़ा देते हैं तो पावर बढ़ जाएगी, और पावर बढ़ने से कॉस्ट एफिशिएंट सिस्टम हो जाएगा। तो इसीलिए उन्होंने क्या करा है, इस सिस्टम का टेम्परेचर राइज करा, और टेम्परेचर राइज करके उन्होंने जो देखा है कि जो ये जो thermophotovoltaic सेल्स जो थे, जो पहले कम पावर बना रहे थे वो ज़्यादा पावर बना रहे हैं। प्लस इन्होंने क्या करा, एक रिफ्लेक्टर का भी इस्तेमाल करा है इस research में। रिफ्लेक्टर का काम क्या था, रिफ्लेक्टर क्या करता है, ये लो एनर्जी रेडिएशन को एमिटर पे वापस मार दे रहा है और उसको हीट करवा रहा है। देखो हो क्या रहा है, अगर हम बात करें, अभी मैंने बताया था ये आपके पास एमिटर है और हम लोग क्या कर रहे हैं, इसके ऊपर हीट एनर्जी दे रहे थे। ये हीट एनर्जी देने के बाद इसके अंदर से निकल रहे थे फोटॉन्स। फोटॉन्स यानी कि आईआर रेडिएशन इसके अंदर से एमिट हो रहा है, ठीक है। अब मान के चलते हैं आईआर रेडिएशन जो है, कुछ आईआर रेडिएशन हाई एनर्जी का होगा, हाई एनर्जी का, और कुछ आईआर रेडिएशन जो होगा वो लो एनर्जी का होगा। क्लियर हो गया, लो एनर्जी का। तो जो हाई एनर्जी का रेडिएशन है ये अगर फोटोवोल्टाइक पे पड़ेगा पीवीस पे, पीवीस पे, तो यहाँ पे क्या होगा, हाई करंट बनेगा, यानी कि हाई पावर बनेगी, पावर की वैल्यू बढ़ जाएगी अगर हम हाई एनर्जी के इंफ्रारेड रेडिएशन को काउंट करते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं इंफ्रारेड रेडिएशन जो लो एनर्जी का है, इसका क्या होगा, तो ये इतनी ज्यादा इलेक्ट्रिकल एनर्जी नहीं बना पाएगा। तो हमने क्या करा, इंजीनियर्स ने, यहाँ पे रिसर्चर्स ने यहाँ पे एक रिफ्लेक्टर लगा दिया। इस रिफ्लेक्टर काम क्या है, ये रिफ्लेक्टर केवल उन इंफ्रारेड रेडिएशन, वो इंफ्रारेड रेडिएशन जो लो एनर्जी के थे उन्हें वापस से रिफ्लेक्ट कर देगा एमिटर की तरफ। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, यानी कि ये जो इंफ्रारेड रेडिएशन जो लो एनर्जी के थे ये रिफ्लेक्टर उन्हें रिफ्लेक्ट कर देगा एमिटर की तरफ। अब ये जब infrared radiation, infrared radiation, IR radiation क्या होता है, मतलब उसका काम होता है हीटिंग करना, उसकी मेन कोर कॉन्सेप्ट ही यही है। तो ये क्या करेगा, यानी कि जो रेडिएशन कम पावर का होगा ये रिफ्लेक्टर उसे वापस भेज देंगे एमिटर की तरफ, और इससे एमिटर वापस से हीट अप होगा। यानी कि अब अगर एमिटर को देखोगे तो एक तो हीट एनर्जी यहाँ से दे रहे हो और एक हीट एनर्जी लो एनर्जी के इंफ्रारेड रेडिएशन यानी कि आईआर, जो लो एनर्जी के आईआर हैं वो रिफ्लेक्टर जो भेज रहा है वो वहाँ से, तो यानी कि डबल हीटिंग होगी, यानी कि अब जो एमिटर होगा वो ज्यादा हीट होगा, क्योंकि एक तो हीट एनर्जी तुम दे रहे हो और जो आईआर रेडिएशन जो लो एनर्जी का था वो भी वापस आ रहा है। इससे होगा क्या, जब एमिटर ज्यादा हीट होगा तो जो हाई एनर्जी के इंफ्रारेड रेडिएशन है, हायर एनर्जी के आईआर होंगे, वो काफी ज्यादा उनकी मेजोरिटी बढ़ती चली जाएगी। क्योंकि देखो क्या होता है, इंफ्रारेड रेडिएशन की, आईआर रेडिएशन की जो एनर्जी होती है वो डिपेंड करती है कि तुम्हारा मेटल कितना हीटअप है। यानी कि गर्म चाय लेके आओगे उसकी, उससे ज्यादा आईआर रेडिएशन, हाई एनर्जी का रेडिएशन निकलेगा बजाय एक ठंडी चाय के। ठंडी चाय अगर हल्की सी कम ठंड गर्म है वहां पे भी आईआर रेडिएशन है पर उसकी एनर्जी कम है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे रिसर्चर्स ने इसमें क्या करा, एक रिफ्लेक्टर का इस्तेमाल करा। रिफ्लेक्टर ने क्या करा कि जो भी लो एनर्जी के रेडिएशन था उसे वापस एमिटर को हीट करने पे लगा दिया। इससे क्या हुआ, जब एमिटर वापस से हीट होगा तो जब ज्यादा हीट होगा तो ज्यादा एनर्जी के आईआर रेडिएशन निकलेंगे और इससे हमारी क्या होगी, ज्यादा पावर बनेगी। ठीक, आई होप कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि research में रिसर्चर्स ने कैसे इसकी एफिशिएंसी बढ़ाई। बड़ी चीज यही है, research क्या हुई है वो तो आपको अखबार में भी मिल जाएगा, लेकिन कैसे करा है ये चीज बताना मेरा काम है। तो एक तो उन्होंने ऑप्टिमा-, एमिटर को ऑप्टिमाइज करा है, वो कैसे करा है, रिफ्लेक्टर का इस्तेमाल करके, रिफ्लेक्टर। दूसरा टेम्परेचर बढ़ा दिया, दो काम करे, एक रिफ्लेक्टर लगाया, एक टेम्परेचर बढ़ा दिया। टेम्परेचर बढ़ाने से हमने क्या करा, एनर्जी जो बढ़ा दी, अपनी पावर बढ़ गई और कॉस्ट कम हो गई। वैसे ही रिफ्लेक्टर ने क्या करा, रिफ्लेक्टर ने जो लो एनर्जी के रेडिएशन था उसे वापस से हमारे, अ, यहाँ पे एमिटर पे डाला, जिससे क्या हुआ, एमिटर ज्यादा हीट हुआ और ज्यादा एनर्जी के इंफ्रारेड रेडिएशन निकला। अगर इंफ्रारेड रेडिएशन की ज्यादा एनर्जी होगी तो ज्यादा पीवी, ज्यादा पावर बनाएगा। क्लियर हो गया यहाँ पे।
देखने में क्या आया, बड़ी इंपॉर्टेंट रिजल्ट क्या निकल के आया इस research के, बहुत ही इंप्रेसिव रिजल्ट है। इससे कन्वर्जन एफिशिएंसी जो थी वो 40% तक पहुंच गई, यानी कि हमने जो turbine की जो एफिशिएंसी थी अभी मैंने पीछे देखा था 30 टू 35%, उसको एक्सीड कर गए हैं। यानी कि अगर ये research सक्सेसफुल रहती है आने वाले समय में हमें बहुत जल्दी हमें ये चीज़ देखने को मिल जाएगी कि हम लोग अपनी एफिशिएंसी कितनी बढ़ा सकते हैं 40% तक। तो अगर भविष्य में अगर हम इस thermophotovoltaic का इस्तेमाल करके एफिशिएंसी 40% या उसके आसपास भी रख पाए कंटिन्यूसली और इन लार्ज सिनारियों में, तो बहुत जल्दी हमें ये thermal पावर प्लांट से हमें निजात मिल जाएगी, हम इनको छोड़ सकते हैं और उनकी जगह हमें रिप्लेसमेंट मिल जाएगा इन थर्मोफोटोवोल्टाइक्स का, ठीक है। एक और बड़ा इंप्रेसिव रिजल्ट यहाँ पे निकल के आया कि इनकी जो कॉस्ट निकल के आई, मैंने बताया था ना कि कॉस्ट कम हो गई, तो कितनी कम हो गई, तो यहाँ पे जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने इसकी कॉस्ट जो थी वो पॉइंट वन डॉलर पर वॉट कर दी। यानी कि सोच के देखो, यानी कि एक वॉट जो है वो पॉइंट वन डॉलर में मिल रहा है, जबकि turbine का जो कॉस्ट होती है वो कितनी होती है, वन डॉलर पर वॉट होती है, ठीक है। यानी अगर तुम turbine से पावर बना रहे हो तो एक डॉलर में एक वॉट मिलेगा, यानी कि एक वॉट की जो पावर है वो एक डॉलर में जाके मिलेगी। जबकि अगर तुम ये जो रिसर्चर्स ने research करी है यहाँ पे इन्होंने जो कॉस्ट बचाई है वो कितनी करी है, point one, point one dollar में हमें एक वॉट पावर मिल जाएगी। तो आई होप ये समझ में आ गया होगा। आई होप ये पॉइंट research आपको समझ में आ गई। कोई डाउट है तो मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। research पसंद आई है तो आप लाइक कर सकते हैं। अगर आपको इसी तरीके के आर्टिकल चाहिए, अगर आप चाहते हो कि मैं लेटेस्ट research पे आर्टिकल्स कवर करूं तो आप यहाँ कमेंट सेक्शन में वो भी बता सकते हो, मैं उसके ऊपर जल्दी जल्दी एक अच्छे से अच्छे research आर्टिकल्स डालूंगा। ये बहुत ज़रूरी है कि जो भी आप पढ़ रहे हो वो कनेक्ट कर पाओ आप, इसीलिए ये सीरीज़ मैंने शुरू करी है और ये हमेशा ये मेरी फेवरेट सीरीज़ है, इसीलिए मैं इसके ऊपर काम करता रहूँगा और नए से नए research article आपके सामने लाता रहूँगा। जो भी कुछ नया सीखा कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, कोई डाउट है वो भी बताएं। चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर सकते हैं। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।